तरुण ने पानी के जहाज में चार घंटे का समय बिताया, जहां पर पानी का बहाव तीन किलोमीटर प्रति घंटे रहा तथा जहाज 20 किलोमीटर धारा के अनुकूल और 20 किलोमीटर धारा के प्रतिकूल चलता है। जब वह वापस आता है तो देखता है कि जहाज चालक कागज पर कोई गणित की समीकरण लिख रहे होते हैं। तब वह उनसे पूछता है कि आप क्या कर रहे हैं, तो चालक कहता है कि जहाज का स्पीडोमीटर खराब हो गया है, इसलिए वह जहाज की चाल ज्ञात करने की कोशिश कर रहा है। क्या आप जहाज की चाल ज्ञात करने में चालक की मदद करेंगे? सर्वप्रथम माना कि जहाज की चाल x kilometre प्रति घंटे है। उदाहरण के अनुसार पानी का बहाव तीन किलोमीटर प्रति घंटे है, जहां पर धारा के अनुकूल जहाज की चाल बराबर x जमा तीन किलोमीटर प्रति घंटे तथा धारा के प्रतिकूल जहाज की चाल बराबर x घटा तीन किलोमीटर प्रति घंटे है। जहाज धारा के अनुकूल 20 किलोमीटर व धारा के प्रतिकूल 20 किलोमीटर चलता है। अतः जहाज द्वारा धारा के अनुकूल जाने में लिया गया समय बराबर 20 बटा x जमा तीन व धारा के प्रतिकूल जाने में लिया गया समय बराबर 20 बटा x घटा तीन है। प्रश्नानुसार तरुण ने पानी के जहाज में चार घंटे का समय बिताया, अर्थात उपर्युक्त समीकरण को सरल करने पर हमें 40x बराबर 4x की घात दो घटा छत्तीस प्राप्त होता है। इसे समीकरण एक से दर्शाते हैं, जो कि द्विघात समीकरण है। आपको याद होगा कि हमने पिछली वीडियो में इस प्रकार की समीकरण को हल करने के लिए क्या किया था। शाबाश! इसके लिए समीकरण एक की तुलना सामान्य द्विघात समीकरण से करते हैं, जहां पर a बराबर चार व b बराबर ऋणात्मक चालीस तथा c बराबर ऋणात्मक छत्तीस प्राप्त होता है। A, b व c के मानों को द्विघाती सूत्र यानी कि समीकरण दो में रखकर हल करते हैं। हल करने पर x बराबर पाँच धनात्मक व ऋणात्मक पाँच दशमलव आठ तीन मिलता है, अर्थात x बराबर घटा जीरो दशमलव आठ तीन या x बराबर दस दशमलव आठ तीन प्राप्त होता है। क्योंकि x धारा की चाल है, इसलिए ऋणात्मक नहीं हो सकती, अतः हम मूल x बराबर घटा जीरो दशमलव आठ तीन को छोड़ देते हैं। इसलिए x बराबर दस दशमलव आठ तीन से हम प्राप्त करते हैं कि जहाज की चाल दस दशमलव आठ तीन किलोमीटर प्रति घंटे है।
आज इस वीडियो में हमने द्विघाती सूत्र द्वारा एक द्विघात समीकरण को हल करना सीखा। आगे आने वाली वीडियो में हम देखेंगे कि इस प्रकार के प्रश्नों को हल करते हुए आमतौर पर क्या गलतियां हो सकती हैं।